नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का Abhipsa की पूरी टीम की तरफ से। मैं हूं अभिनव तुषांशु पांडे और हमारी चर्चा का विषय क्या था, हम लोगों ने बायो सेवर्ट्स के नियम के बारे में बातें की थी। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि हमारे Abhipsa की टीम की तरफ से आपके लिए एक विशेष कार्यक्रम चलाया जा रहा है, जहां हम CGBOARD का एग्जाम सीरीज चला रहे हैं। यहां पर भौतिकी के लिए मैं अभिनव तुषांशु पांडे और आ, बाकी जो विषय हैं उसके लिए भी आपको सारे बोर्ड के, मतलब 10वीं और 12वीं दोनों बोर्ड के सारे विषयों के लिए आपको कोई ना कोई शिक्षक मिल जाते हैं। अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से इसको सब्सक्राइब कर लें, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दें और अपनी पढ़ाई स्टार्ट कर दें, क्योंकि बोर्ड परीक्षाएं बहुत ही नज़दीक हैं। चलिए आइए देखते हैं हमारे एप्लीकेशन में अगर आप ये देखेंगे तो आपको एडिशनल कंटेंट मिलेंगे। हम लोगों ने बातें क्या की थी ये देखते हैं। हम लोगों ने बातें की थी ऑर्स्टेड के प्रयोग के बारे में, हम लोगों ने इसके गुण धर्म के बारे में चर्चा की थी, हम लोगों ने देखा था कि बायो सेवर्ट्स का नियम क्या है और हम लोगों ने इसका एप्लीकेशन जानने की बात की थी। अब हम इसके एप्लीकेशन की ओर बढ़ते हैं। आइए देखते हैं। हम देख रहे हैं कि एक लूप है, आप इसको मान चलते हैं कि ये एक पूरा गोला है, यहाँ पर छोटी सी चीज़, छोटा सा कट लगा हुआ है, लेकिन उसको वैसा ही मान लेते हैं। अब हमको क्या जानना है कि क्या ये चुंबकीय प्रभाव उत्पन्न करेगा। अच्छा, इससे पहले जो है मैं इसके चुंबकीय प्रभाव के बारे में बात करूं, हम जो है थोड़ा पीछे चलेंगे और यहाँ पर जो है चुंबकीय क्षेत्र में हम दिशा के बारे में जो बात करना भूल गए थे उसके बारे में दोबारा बात करेंगे। हम क्या देखते हैं कि यहाँ पर चुंबकीय प्रभाव से, मतलब विद्युत धारा के कारण जो है चुंबकीय प्रभाव उत्पन्न तो होता है, लेकिन कहाँ पर कैसे जो है हम चुंबकीय क्षेत्र की दिशा निकालेंगे ये हमको पता करना है। तो जब चुंबकीय क्षेत्र की दिशा निकालने की बात आती है तो हम देखते हैं कि हम अपने दाएं हाथ के नियम का उपयोग करेंगे। अब दाएं हाथ का नियम क्या कहता है, सबसे पहले आप इमेजिन कीजिए कि ये एक तार है, इस तार से जो है धारा ऐसे भी प्रवाहित हो सकती है और ऐसे भी प्रवाहित हो सकती है। ये तीर का निशान आपको दिखाता है कि धारा ऊपर की ओर जा रही है। हम क्या करेंगे, अपने दाएं हाथ का अंगूठा इस धारा के अनुदिश लगा लेंगे। अब जो है जब हम अपनी उंगलियों को मोड़ रहे होते हैं तब हम किसी भी बिंदु पर चुंबकीय क्षेत्र की दिशा को प्राप्त कर सकते हैं। कैसे? मान लीजिए कि मैंने यहाँ पर एक बिंदु ले लिया और इस बिंदु का नाम रख देते हैं ए। तो बिंदु ए पर जो है चुंबकीय क्षेत्र की दिशा कैसी होगी, आप बिल्कुल तार को अपने हाथ में रखिए और इमेजिन कीजिए तो आपको दिखाई देगा कि आपकी उंगलियां बाहर की ओर आ रही हैं। ए बिंदु पर आपकी उंगलियां बाहर की ओर आ रही हैं। इसका मतलब यह है कि यहाँ पर जो है चुंबकीय क्षेत्र बाहर की ओर आता हुआ दिखाई देगा। इसी प्रकार से यदि हम यहाँ पर कोई दूसरा बिंदु C ले लेते हैं और इस बिंदु C पर यदि हमें चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता निकालनी है तो हम क्या करेंगे, दोबारा से अपना दाएं हाथ का अंगूठा ऐसे लगाएंगे कि वो तार को पकड़ ले और उसके बाद में जब हम अपनी उंगलियां मोड़ेंगे तो हमको C पर जो है विद्युत क्षेत्र की, चुंबकीय क्षेत्र की दिशा दिखाई देगी जो कि अंदर की ओर जा रही है। और यहाँ से हम जो है, हमको तो चिन्ह बनाना भी आता है, तो ये जो है जब हम क्रॉस लगाते हैं तो ये अंदर की ओर इशारा करता है। आप समझ सकते हैं कि चुंबकीय क्षेत्र अंदर की ओर जा रहा है। आगे बढ़ेंगे और आगे बढ़ के देखते हैं कि धारावाही लूप के लिए तो हम वही काम करेंगे जो हम लोगों ने पहले किया था। यहाँ पर से एक छोटा सा टुकड़ा काटेंगे और इस छोटे से टुकड़े की छोटी सी लंबाई होगी dl। अब यदि यहाँ पर आई धारा प्रवाहित हो रही है तो यहाँ पर करंट एलिमेंट हो जाएगा IDL। IDL हो जाने के बाद में हमें विद्युत क्षेत्र मतलब चुंबकीय क्षेत्र निकालना कहाँ पर है, यहाँ केंद्र पर। तो यहाँ पर केंद्र पर चुंबकीय क्षेत्र निकालने के लिए सबसे पहले हम जो है इसकी दूरी ज्ञात करेंगे, तो ये हो जाएगा आर। और यहाँ पर जो है हम देखेंगे कि हमारे चुंबकीय सॉरी हमारे विद्युत धारा की दिशा ऐसे सीधे है और यहाँ पर जो है इनके बीच में जो कोण बन रहा है थीटा, वो क्या हो जाएगा, उनके बीच का कोण जो है ये थीटा बराबर 90 अंश हो जाएगा। हमें बायोसेवर्ट्स लॉ का जो है ये नियम मालूम है और यहाँ पर हमको क्या मिला था, mu zero by four pi I D L sine theta divided by R का वर्ग। तो यहीं पे लिख लेते हैं डी बी बराबर mu zero by four pi I D L. अब देखिए sine theta, sine theta divided by R का वर्ग। अब यहाँ हम क्या देख रहे हैं, हमको ये पता है कि साइन थीटा में थीटा का मान यहाँ पर सदैव 90 अंश होगा। क्यों? क्योंकि धारा की दिशा जो है ये स्पर्श रेखा के अनुदिश होगी और आर जो है हमेशा स्पर्श रेखा से 90 अंश का कोण बनाता है, इसलिए तो अब जो है हमको यहाँ पर कुल मिला के चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता निकालनी है, तो यहाँ हम जो है समाकलन करेंगे और यहाँ पर भी हमको समाकलन करना पड़ेगा। अब यहाँ पर जो जो भी नियतांक है उन सारी चीजों को अंदर कर लेंगे, ये तो एक हो जाएगा। अब यहाँ देखिए, यहाँ पर हमको मिलता है B बराबर, B मतलब कुल मिला के चुंबकीय क्षेत्र, और ये हो जाएगा mu zero by four pi, और इसके बाद में देखिए आई भी बाहर निकल जाएगा और बटा आर का वर्ग भी बाहर निकल जाएगा, और हमको यहाँ पर क्या मिलता है, समाकलन के अंदर हमको dl मिलता है। अच्छा, अब आप बताइए कि अगर हम लोगों ने छोटा सा तार काटा और इस छोटे से तार का जो, की जो लंबाई dl थी, और यदि हम समाकलन करके पूरे तार की लंबाई निकालेंगे तो वो कितनी निकल सकती है? क्योंकि ये एक वृत्ताकार वलय है, इसलिए जो है पूरे तार की लंबाई कितनी निकलेगी भाई, वृत्त की परिधि कितनी होती है, टू पाई आर, मतलब इसका जो रिजल्ट आने वाला है वो टू पाई आर आएगा। और यहां से हमको मिल गया बी बराबर mu zero by four pi और I D I by R का वर्ग, और यहां हो जाएगा टू पाई आर. और यहां पर देखेंगे तो ये जो आर है वो दूसरे आर को काट देगा, ठीक है, तो ये वाला आर ये वर्ग से ये कट गया और हमारे पास में बचा क्या, mu zero by four pi I two pi बटा आर. लेकिन यहां पर एक और ट्विस्ट है कहानी में, और वो ये है कि अगर हम लोगों ने ये छल्ला एक ही चक्कर वाला लेने की बजाय एन चक्कर वाला ले लिया तब क्या करेंगे?
अगर हमारे पास में कुल मिला के n चक्कर हैं तब यहाँ पर जो है चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता निकलेगी B बराबर mu zero by four pi, mu zero by four pi, और यहाँ पर होगा N I two pi N I, two pi N I divided by R. अब आपका प्रश्न एक और, एक और क्या प्रश्न है सर, हम लोगों ने ये दो पाई को ये चार पाई से क्यों नहीं काटा? उसका उत्तर ये है भैया कि हमको mu zero by four pi इसका जो है मान बहुत अच्छे से पता है कि ये दस की घात ऋण सात होता है। Mu zero by two pi का मान पता है क्या आपको? नहीं पता है, तो उसको काहे काटाएंगे, बल्कि उसको काटने की बजाय उसको छोड़ दो और ऊपर में टू पाई रहने दो, इससे आपकी गणना आसान होने वाली है। तो इस बात का ध्यान रखें। आइए बढ़ते हैं आगे और अगले वीडियो में हम क्या देखने वाले हैं, इससे पहले आपको मैं फिर से बता दूं, हमारा एप्लीकेशन इंस्टॉल करोगे और एप्लीकेशन इंस्टॉल करने से आपको एडिशनल सपोर्ट मिलता है, जहां पर आपको माइंड मैप, शॉर्ट नोट्स और वन टू वन मेंटरशिप मिलती है। आगे करियर काउंसलिंग, आप बारहवीं का बोर्ड देने वाले हो, तुरंत आप जो है, अ, जेई का, नीट का एग्जाम दिलाओगे और फिर कॉलेज खोजने के लिए या अपने, अपनी प्रवृत्ति के अनुरूप जो है आपको किस जगह पर करियर बनाना चाहिए, इस बात का डाउट आएगा, उसके लिए हम आपके साथ दोबारा से खड़े हुए मिलेंगे। आप हमारा एप्लीकेशन इंस्टॉल कर लो, प्ले स्टोर में जाएंगे आप, Abhipsa का लोगो देख रहे हैं, वहां से आपको मिल जाएगा। तो इसके बाद में हम जो है धारावाही लूप की अक्षीय स्थिति में जो है, अ, चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता निकालने का काम करेंगे। मिलेंगे हम अगले वीडियो में और तब तक के लिए धन्यवाद।